IT company Infosys के को फाउंडर N R Narayana Murthy ने अपने पोते को ऐसा गिफ्ट दिया है जिससे नन्हा बच्चा महज चार महीने की उम्र में ही करोड़पतियों की लिस्ट में शामिल हो गया है। नारायण मूर्ति ने अपने नाती एकाग्र रोहन मूर्ति को 240 करोड़ रुपए से ज़्यादा कीमत के इन्फोसिस के शेयर गिफ्ट में दे दिए हैं। इन्फोसिस को फाउंडर ने अपने रोहन मूर्ति के पुत्र एकाग्र रोहन मूर्ति को बड़ा गिफ्ट दिया है। नारायण मूर्ति ने IT दिग्गज में अपने पास मौजूद शेयर होल्डिंग का एक हिस्सा अपने पोते को उपहार स्वरूप दे दिया है। एकाग्र को दिए गए शेयरों की वैल्यू करीब 240 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। इन्फोसिस की ओर से स्टॉक एक्सचेंज फाइलिंग में दी गई जानकारी के मुताबिक चार महीने के हुए एकाग्र रोहन मूर्ति की देश की दूसरी बड़ी IT company Infosys में शून्य दशमलव शून्य चार फीसदी की हिस्सेदारी है। इस हिसाब से एकाग्र को गिफ्ट में दिए गए शेयरों की संख्या 15 लाख होती है। नारायण मूर्ति और सुधा मूर्ति बीते साल नवंबर महीने में दादा दादी बने थे, जब उनके बेटे रोहन मूर्ति और पत्नी अपर्णा कृष्णन को एक बेटा हुआ था। परिवार के इस नन्हे सदस्य को अब उन्होंने ऐसा तोहफा दिया है कि वो चार महीने में ही सुर्खियों में आ गया है। इन्फोसिस में 15 लाख शेयरों की हिस्सेदारी के साथ एकाग्र रोहन मूर्ति भारत के सबसे युवा करोड़पति बन गए हैं। स्टॉक एक्सचेंज फाइलिंग के मुताबिक नारायण मूर्ति ने अपने नाती को ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शंस के जरिए ये गिफ्ट दिए हैं। एकाग्र रोहन मूर्ति को अपनी स्टेक होल्डिंग में से शून्य दशमलव शून्य चार फीसदी शेयर गिफ्ट में देने के बाद इन्फोसिस में N. R. Narayana Murthy की हिस्सेदारी शून्य दशमलव चालीस फीसदी से कम होकर अब शून्य दशमलव छत्तीस फीसदी रह गई है। स्टॉक होल्डिंग पैटर्न के मुताबिक इन्फोसिस को फाउंडर के पास अब कंपनी के करीब एक दशमलव इक्यावन करोड़ शेयर हैं। एकाग्र रोहन मूर्ति से पहले नारायण मूर्ति और सुधा मूर्ति ब्रिटेन के पीएम ऋषि सुनक और अक्षता मूर्ति की दो बेटियों के नाना नानी भी हैं। उन्होंने अपनी कंपनी इन्फोसिस की शुरुआत 1981 में की थी और आज इसका कारोबार दुनिया भर में फैला हुआ है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन छः लाख तिरसठ हज़ार करोड़ रुपए है।